गुड मॉर्निंग भाई, सभी को गुड मॉर्निंग। आप सबके लिए एक बहुत अच्छी खुशखबरी है भाई, जिसका आप सब बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे, तो अब वो इंतजार आप सबका खत्म हो चुका है। railway rpf भर्ती परीक्षा 2024 की नोटिस आउट हो चुकी है, जिसके अंतर्गत सब इंस्पेक्टर और CONSTABLE की भर्ती होनी है और टोटल मिलाकर 4660 पदों पर भर्ती होगी। ठीक है, तो चलिए आइए हम सब जानते हैं कि अगर आप इन पदों पे भर्ती होना चाहते हैं, यानी अगर आप सब इंस्पेक्टर या CONSTABLE बनना चाहते हैं तो क्या योग्यता होनी चाहिए, क्या सिलेबस होना चाहिए इसका, ठीक है, इसके लिए क्या योग्यता होनी चाहिए और क्या सिलेबस होना चाहिए, यह हम जानेंगे आप, है ना। योग्यता क्या होगी, सिलेबस क्या होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा और क्या होगी सैलरी। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम आते हैं कि ये फॉर्म कब से भरा जाएगा। ठीक है, ये देखेंगे तो फॉर्म जो भाई स्टार्ट होगा, है ना, कब से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा वो देखिए आपके स्क्रीन पे है। इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो फॉर्म भरने की। अप्लीकेशन स्टार्ट होगा 15 अप्रैल 2024 से फॉर्म भरा जाएगा। ठीक है, और फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट होगी वो 14 मई 2024 होगी। और ऑनलाइन पेमेंट, यानी जो आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे, ठीक है, उसकी भी लास्ट डेट 14 मई 2024 ही है। ठीक है, एग्जाम डेट अभी डिसाइड नहीं है, है ना, एज पर शेड्यूल है। और एडमिट कार्ड के भी बारे में बताया गया, भाई आप जानते हो कि अगर आप परीक्षा दोगे तो उससे पहले ही एडमिट कार्ड आ जाएगा। ठीक है, चलो अब देखेंगे हम लोग एप्लीकेशन की फीस क्या होगी। ठीक है, तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए जो कैटेगरी के लोग हैं, जनरल कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये देना होगा। मेल कैंडिडेट के लिए है ये, मेल कैंडिडेट के लिए है। और एससी, एसटी और फिजिकली हैंडीकैप के लिए दो सौ पचास रुपये देने हैं आपको। ठीक है, और ऑल कैटेगरी फीमेल कैंडिडेट, महिला अभ्यर्थियों के लिए दो सौ पचास रुपये है। और जो करेक्शन चार्ज होगा, करेक्शन चार्ज मतलब समझ रहे हैं आप, अगर फॉर्म आपका कहीं से गड़बड़ हुआ है भरने में तो उसके जो करेक्शन होगा, करेक्शन चार्ज आपको भी दो सौ पचास रुपये देना होगा अगर आप कहीं गड़बड़ी करते हैं। ठीक है, और इस आगे भी बताया जा रहा है कि जो आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे वो debit card, credit card, net banking, UPI के थ्रू कर सकते हैं। और railway भर्ती बोर्ड ने रिफंड करने की भी बात करी है, पेमेंट को रिफंड करने की भी बात कही गई है। ठीक है, और हाँ, फर्स्ट स्टेज का एग्जाम के बाद पेमेंट रिफंड की भी बात कही जा रही है, डिसाइड नहीं है कितना रिफंड करना है। चलिए आगे आगे देखेंगे हम लोग कि टोटल जो वैकेंसी है 4660, इसमें सब इंस्पेक्टर के कितने पद हैं और CONSTABLE के कितने पद हैं। तो आप सब देख पा रहे हैं कि RPF सब इंस्पेक्टर एसआई के चार सौ बावन टोटल पद हैं। ठीक है, चार सौ बावन टोटल पद हैं। और rpf जो CONSTABLE, ठीक है, CONSTABLE है, उसके 4208 पद हैं। ठीक है, और rpf सब इंस्पेक्टर के लिए जो आपसे डिग्री मांगी गई है Bachelor degree in any stream, यानी किसी भी क्षेत्र फील्ड से आपने ग्रेजुएशन कर रखा हो, बस इतना मांगा गया है सब इंस्पेक्टर के लिए। और rpf constable के लिए आपसे मांगा गया है किसी भी बोर्ड से आप दसवीं पास हो बस, ठीक है। किसी भी बोर्ड से अगर आप दसवीं पास हैं तो आप rpf constable का फॉर्म डाल सकते हैं जिसमें चार हज़ार दो सौ आठ पद हैं। और अगर आप ग्रेजुएशन है किसी भी फील्ड से तो आप rpf सब इंस्पेक्टर का पद का जो फॉर्म है उसको भर सकते हैं जिसमें चार सौ बावन पद है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, आगे देखेंगे एज लिमिट क्या है। तो एज लिमिट जो है rpf constable के लिए जो एज लिमिट है 18 से 28 साल, ठीक है। और एज रिलैक्सेशन की भी बात है यहाँ पे, तो एज रिलैक्सेशन आप जानते हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए तीन साल का होगा और एससी एसटी कैटेगरी के लिए पांच साल का होगा, ठीक है। और आगे सब इंस्पेक्टर का जो होगा एज लिमिट वो क्या होगी भाई, 20 से 28 साल, ठीक। इसमें भी एज में छूट मिलेगी, ओबीसी कैटेगरी को तीन साल, एससी एसटी कैटेगरी को पांच साल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाइए। हाँ आगे देखिए फिजिकल की बात करेंगे हम लोग अब, है ना। फिजिकल में क्या क्या चाहिए, तो फिजिकल में देखिए कैटेगरी मेल और फीमेल, हाइट, सबसे पहले हाइट की बात करी गई है और ये हाइट की बात मेल कैंडिडेट के लिए है। जनरल ओबीसी के जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और एससी एसटी कैंडिडेट के, एससी एसटी के जो मेल कैंडिडेट हैं उनकी हाइट 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। वहीं अगर हम फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो जनरल और ओबीसी के जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और एससी एसटी के जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट होना जरूरी है, ठीक। चलिए अब हम रेस की बात करेंगे तो जो मेल कैंडिडेट हैं, मेल कैंडिडेट को रेस लगानी होगी 1600 मीटर की, ठीक है। वो चाहे जनरल कैटेगरी का हो, चाहे ओबीसी या एससी एसटी कोई भी कैटेगरी हो, अगर वो मेल कैंडिडेट है तो उसको रेस 1600 मीटर की लगानी होगी और टाइम पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड सबके लिए डिसाइड किया गया है, ठीक है। टाइम जो है वो पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड किसी भी कैटेगरी के अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में आपको 1600 मीटर की रेस कंप्लीट करनी होगी, ठीक है। चलिए आगे देखिए, ये आपका किसके लिए था भाई, CONSTABLE के लिए, और सब इंस्पेक्टर के लिए भी वही चीज है, ठीक है। सब इंस्पेक्टर में भी आपको 1600 मीटर की ही रेस लगानी है और यहाँ पे जो है टाइम थोड़ा सा चेंज है, छह मिनट तीस सेकंड का टाइम है, ठीक है। छह मिनट तीस सेकंड का टाइम है, वो चाहे जनरल कैटेगरी हो, ओबीसी हो या एससी हो या एसटी हो। यानी CONSTABLE में आपको 1600 मीटर की रेस लगानी है पांच मिनट पैंतालीस सेकंड में, ठीक है। पुरुष अभ्यर्थियों को, वो किसी भी कैटेगरी के हों। और अगर आप सब इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं तो वहां भी, भी रेस 1600 मीटर की ही है, लेकिन यहाँ पे टाइम थोड़ा सा आपको ज्यादा दिया गया है, छह मिनट तीस सेकंड का, किसी भी कैटेगरी के हो, general, OBC, SC, ST, male candidate, ठीक है। चलिए अब हम महिलाओं की बात करेंगे तो महिलाओं को 800 मीटर दौड़ना है सब इंस्पेक्टर के लिए भी, और 800 मीटर ही दौड़ना है CONSTABLE के लिए भी। फर्क क्या है? फर्क यह है कि अगर आप सब इंस्पेक्टर के लिए दौड़ना चाहते हैं, महिला अभ्यर्थी हैं, तो 800 मीटर की रेस आपको 4 मिनट में कंप्लीट करनी होगी। आप किसी भी कैंडी-, अ, कैटेगरी की महिला अभ्यर्थी हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। 4 मिनट में अगर आप सब इंस्पेक्टर बनना चाहते हो तो 4 मिनट में 800 मीटर की दौड़ पूरी करनी होगी महिला अभ्यर्थियों के लिए, ठीक है। अगर आप CONSTABLE में जाना चाहते हैं, rpf constable में, तो 800 मीटर की रेस लगानी होगी महिलाओं को, ठीक है। और समय जो यहाँ पे दिया जाएगा वो 3 मिनट 40 सेकंड का, किसी भी कैटेगरी की महिला अभ्यर्थी हो आप, ठीक है। चलिए अब आगे हम बात करेंगे लॉन्ग जंप सब इंस्पेक्टर के लिए 12 फीट 12 फीट मेल कैंडिडेट के लिए किसी भी कैटेगरी के हों, और फीमेल कैंडिडेट के लिए 9 फीट 9 फीट किसी भी कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट हो, ओबीसी, एससी, है ना, जनरल, एसटी, कोई भी कैटेगरी की अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो जो आपको लॉन्ग जंप लगानी होगी सब इंस्पेक्टर के लिए वो 9 फीट की, और पुरुष अभ्यर्थियों को जो लगानी होगी लॉन्ग जंप, है ना, सब इंस्पेक्टर के लिए वो 12 फीट की, ठीक है। चलिए यही लॉन्ग जंप अगर हम CONSTABLE के लिए देखें तो पुरुष अभ्यर्थी किसी भी कैटेगरी का हो 14 फीट 14 फीट लगानी होगी। महिला अभ्यर्थी हो किसी भी कैटेगरी की 9 फीट 9 फीट, है ना, ओबीसी, हाँ ओबीसी, जनरल, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी की महिला अभ्यर्थी हैं आप तो आपको 9 फीट की 9 फीट की लॉन्ग जंप लगानी होगी किसके लिए, CONSTABLE बनने के लिए। चलिए हाई जंप सब इंस्पेक्टर के लिए क्या है, 3 फीट 9 इंच, 3 फीट 9 इंच पुरुषों के लिए, किसी भी कैटेगरी के पुरुष हो आप। और महिलाओं के लिए यही सब इंस्पेक्टर में जो हाई जंप है वो 3 फीट है, किसी भी कैटेगरी की महिला अभ्यर्थी हो आप, ठीक है। और CONSTABLE के लिए अगर हम देखें हाई जंप पुरुषों को किसी भी कैटेगरी के पुरुष हैं 4 फीट लगाना होगा, और महिला को, महिलाओं के लिए 3 फीट लगाना होगा, ठीक है। हाई जंप CONSTABLE के लिए महिलाओं के लिए 3 फीट है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी की महिला अभ्यर्थी हो। तो ये तो हुआ फिजिकल से रिलेटेड, ठीक है, फिजिकल से रिलेटेड हुआ। चलिए आगे अब हम देखेंगे सिलेबस क्या होगा, ठीक है। सिलेबस अगर हम डिस्कस करें तो सबसे पहले हम सिलेबस में देखेंगे जनरल अवेयरनेस, यानी जिसको जीए, जीए जनरल अवेयरनेस, इसमें आप देख रहे हैं लगभग सारे टॉपिक हैं, Indian history, art and culture, geography, economics, general polity, Indian constitution, sport, general science, सब कुछ है लगभग लगभग। अर्थमेटिक की बात करें, अगर हम मैथ में अर्थमेटिक की बात करें तो लगभग सारा अर्थमेटिक यहाँ पे दिख रहा है। अगर आप देखें तो अर्थमेटिक का लगभग कोई भी चैप्टर छोड़ा नहीं गया है, ठीक है। नंबर सिस्टम से लेकर रेशियो, टाइम एंड डिस्टेंस, सब कुछ दिख रहा है। आप जितना भी अर्थमेटिक में आप पढ़ते हैं, है ना, मैथ्स में जो अर्थमेटिक वाला पार्ट है जितना भी आप पढ़ते हैं वो सब कुछ इसमें दिखाया जा रहा है।
अगर हम जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग की बात करें तो जिन हाँ तो, तो रीजनिंग में भी आप देख रहे हैं कि वर्बल और नॉन वर्बल सब कुछ आएगा, सब कुछ पढ़ना है, ठीक है। रीजनिंग में भी कुछ छोड़ा नहीं जा रहा है, पूरी वर्बल रीजनिंग है और पूरी नॉन वर्बल रीजनिंग है, दोनों रीजनिंग यहाँ पे है, ठीक है। तो ये सिलेबस आप देख लेंगे, ठीक है। सारे टॉपिक हैं रीजनिंग के भी और अर्थमेटिक के भी, और जनरल स्टडी यानी जो आपका जीए है उसमें भी कुछ छोड़ा नहीं गया, सब कुछ है, सब कुछ पढ़ना रहेगा, ठीक है। चलिए, और ये सारा सिलेबस CONSTABLE के लिए भी वही रहेगा और सब इंस्पेक्टर के लिए भी वही रहेगा, ठीक है। चलिए, अब rpf constable का जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या है, ठीक है। CONSTABLE का जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या है, ठीक है। तो एग्जाम पैटर्न में आप क्या देख रहे हैं, जो आपका जीए आएगा जनरल अवेयरनेस, उसके 50 क्वेश्चन होंगे और 50 मार्क्स, यानी एक क्वेश्चन एक मार्क का होगा। और अर्थमेटिक के अर्थमेटिक की अगर बात करो तो 35 क्वेश्चन होंगे, 35 मार्क्स का होगा, यानी एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। और जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग जो आपकी है 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स, ठीक है। तो टोटल आप क्या देख रहे हो, टोटल क्वेश्चन कितने बन जाएंगे, टोटल क्वेश्चन लिखा हुआ है, टोटल 120 ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे, है ना। बहुविकल्पी 120 क्वेश्चन हो जाएंगे भाई, 35 35 70 और 50 120, टोटल 120 क्वेश्चन आएंगे, 120 मार्क्स का हाँ पेपर होगा। और जो टाइम आपको दिया जाएगा वन आवर थर्टी मिनट का, यानी 90 मिनट, वन आवर थर्टी मिनट, यानी टोटल 90 मिनट का टाइम होगा आपको पेपर सॉल्व करने का। हाँ, और भी कुछ दिया जा रहा है, हाँ, एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और निगेटिव जो होगी वो आपकी एक बटे तीन की होगी, निगेटिव मार्किंग है यहाँ पे एक बटे तीन की, ठीक। बाकी टाइम ड्यूरेशन क्लियर ही लिख के आ रहा है यहाँ पे कि एक घंटे तीस मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा, ठीक है। और एग्जाम का जो पैटर्न होगा, एग्जाम का जो मोड होगा वो सीबीटी होगा। सीबीटी आप जानते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, कंप्यूटर पे एग्जाम होगा आपका, ऑनलाइन एग्जाम जिसको आप बोलते हो, ठीक है, एग्जाम ऑनलाइन होगा। और अगर rpf constable की हम सैलरी, पे सैलरी की बात करें तो 21,700 है, जो लगभग आपका एक महीने में बनेगा। लगभग आपकी जो एक महीने में सैलरी बनेगी वो 27,000 से 32,000 के बीच में, मंथली जो आपकी सैलरी बनेगी वो 27,000 से 32,000 के बीच में। और पे स्केल कितना है, 21,700, ठीक है। तो ये तो रहा rpf constable का एग्जाम पैटर्न, सैलरी, है ना, एग्जाम का जो मोड है, क्या निगेटिव होगा और कितने टोटल क्वेश्चन होंगे, ये सब कुछ दिया गया। और सेम, सब कुछ सेम आपका RPF सब इंस्पेक्टर में भी है, कुछ भी चेंज नहीं है, है ना। यहां पर भी आप देखो तो जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, अर्थमेटिक 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स।
रीजनिंग 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स। और एग्जाम का जो मोड होगा वो सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। बाकी सब कुछ देख रहे हो आप, 120 क्वेश्चन यहाँ पे भी होंगे, एक क्वेश्चन एक मार्क का होगा, निगेटिव वन थर्ड की होगी। टोटल टाइम आपको एक घंटे तीस मिनट का दिया जाएगा, यानी 90 मिनट टोटल टाइम होगा, है ना। और यहाँ पे पे स्केल चेंज है, rpf सब इंस्पेक्टर है ना भाई, एसआई, एसआई तो पे स्केल यहाँ पे ज्यादा है, पैंतीस हजार चार सौ रुपए है। जो आपका जो मंथली सैलरी बनेगा इस हिसाब से वो उनतालीस हजार से लेकर पैंतालीस हजार के बीच, उनतालीस हजार से लेकर पैंतालीस हजार के बीच में जो आपकी मंथली सैलरी बनेगी, ठीक है, जो मंथली सैलरी बनेगी वो उनतालीस हजार से पैंतालीस हजार के बीच में आपकी बनेगी, ठीक भाई। तो ये रहा आपका पूरा, अ, rpf से रिलेटेड जो railway भर्ती निकाला है railway ने, rpf से रिलेटेड, है ना, railway protection force, railway protection force में जो भर्ती आई है 4660, ठीक है। तो सब कुछ यहाँ पे डिस्कस किया गया आपके सामने, ठीक है, कि क्या सिलेबस है, है ना, क्या एग्जाम का पैटर्न है, क्या सैलरी होगी और क्या योग्यताएं होनी चाहिए, ठीक है। तो भाई बहुत जल्द इसका बैच भी हमारा आने वाला है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, है ना, vivekananda के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, जो vivekananda का लर्निंग ऐप है उस पे हम लोग बहुत जल्द इसका एक बैच लेके आएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल, और प्रैक्टिस बैच भी इसका आएगा जो यूट्यूब पे चलेगा, है ना, यूट्यूब पे एक प्रैक्टिस बैच भी चलेगा, तो सब कुछ आने वाला है, ठीक है। तो बस आप लोग भाई रेडी हो जाओ, वैकेंसी आ गई, बहुत दिन से आप लोग इसका इंतजार कर रहे थे, तो इंतजार पूरी तरह से समाप्त हुआ है, तो अब इंतजार खत्म कर दीजिए आप लोग, ठीक है, और पढ़ाई शुरू कर दीजिए तेजी के साथ। तो ठीक है भाई, thank you सबको।